Hello guys, my name is Pawan Nagar and you are watching TCML and in this video हम आपसे बात करेंगे fibula bone के ऊपर। एंड देखिए हमारे पास ओनली fibula bone का ये वन पेज चार्ट है और देखिए इस एक पेज चार्ट के थ्रू हम पूरी की पूरी fibula bone को एकदम ढंग से एकदम कॉन्सेप्चुअली एक्सप्लेन करेंगे। एंड यहाँ पर ये क्या दिख रहा है आपको, this is the model of fibula bone. मतलब इस मॉडल के थ्रू हम जितने भी fibula bone के अटैचमेंट होते हैं उन्हें एकदम सिंपली वे में समझेंगे, एकदम कॉन्सेप्चुअल वे में समझेंगे। ओवरऑल न्यू है कि यार फाइनली जब आप पूरी की पूरी वीडियो देख लोगे ना तो आपके पास या फिर बोल दीजिए आपके माइंड के अंदर ओनली दो चीज़ें होगी और वो दो चीज़ें क्या होगी, सबसे पहले होगा fibula bone का one page chart and then उसके बाद होगा हमारा this is the model of fibula bone. Okay and देखिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको दो बातें बताना चाहता हूँ। एंड जो पहली बात है वो ये है कि यार आप सभी के PlayStore पर काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आए थे कि sir TCML mobile app के अंदर बहुत ही ज़्यादा एड्स आ रहे हैं, जिससे सर हमें बहुत ही ज़्यादा इरिटेशन हो रही है। जब भी हम कोई भी पीडीएफ खोलते हैं, कोई भी tcml के चार्ट खोलते हैं तो हमें बहुत ही ज़्यादा एड्स दिखाई देते हैं, कोई भी वीडियो प्ले करते हैं तो बहुत सारे एड्स आते हैं। तो फाइनली आप सभी के कमेंट्स के बेस पे हमने पूरे के पूरे TCML app से एड्स हटा दिए हैं। ओवरऑल न्यू है कि अब TCML app के अंदर कोई भी एड नहीं है। एंड ओवरऑल यार अब आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है TCML app के अंदर। एंड सेकंड बात यह है कि यार आपको पता होगा कि हमारा एक चैनल है जिसका नाम है enmeder। मैं आपको अभी दिखा भी देता हूँ। तो यह है हमारा channel, this is enmeder, E N M E D E R. And देखिए यार आपका हमें काफ़ी कम सपोर्ट दिखाई दे रहा है इस चैनल पर। तो यार अभी आप जाना यूट्यूब पर और वहाँ पे सर्च करो enmeder, E N M E D E R. और देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब करना है एंड उसके बाद यार पूरे के पूरे चैनल को विजिट करना है कि यहाँ पर हमने किस टाइप का कंटेंट अपलोड कर रखा है। एंड देखिए यहाँ पर हमने कुछ नया ट्राई किया है आप सभी के लिए। और देखिए यार आपको पता ही है कि यार tcml पर सारे के सारे वीडियोस, सारे के सारे नोट्स और जो हमारा TCML mobile app है वो सभी यूजर्स के लिए बिल्कुल फ्री है। एंड यार अभी हमने पूरे के पूरे TCML app के अंदर से एड्स हटा दिए। तो ओवरऑल न्यू है कि यार TCML पर सब कुछ फ्री है। एंड यार मैं आपसे हर बार बोलता हूँ कि यार हमें आपके सपोर्ट की ज़रूरत होती है, तो वही यार अभी यूट्यूब पर जाओ, enmeder को सब्सक्राइब करो, इसका पूरा का पूरा कंटेंट देखो और इसे अपने फ्रेंड्स, अपने बेचमेट्स को शेयर करो। जो भी आपके कॉलेज के कमेंट व्हाट्सअप ग्रुप है वहाँ पर enmeder को शेयर करो, ताकि यार हमें आपकी तरफ से बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिले। एंड देखिए अभी enmeder पर नियर अबाउट चौबीस हज़ार तीन सौ सब्सक्राइबर्स हैं। तो यार अब देखते हैं कि आप हमें कितना सपोर्ट दिखाते हैं। ओके, एंड अब आते हैं हमारे मेन पॉइंट पर।
हाँ तो देखिए अब हम आते हैं हमारे fibula bone के वन पेज चार्ट के एक्सप्लेनेशन पर। और देखिए ये वाली वीडियो आपके लिए तभी बेनिफिट होगी जब ये वाला चार्ट आपके पास पहले से बना हुआ होगा, एकदम प्रिपेयर्ड होगा। तो देखिए ये वाला चार्ट और ये वाला मॉडल, ये दोनों चीज़ें हमने TCML mobile app पर अपलोड कर दिए हैं और वहाँ पर भी आपको कहाँ मिलेंगे, आप जाना TCML mobile app के अंदर लाइब्रेरी में, लाइब्रेरी में जाना एनाटमी के अंदर, एनाटमी को अंदर जाने के बाद आप उसे थोड़ा नीचे की तरफ स्क्रॉल करना, वहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेगी, upper limb, lower limb, thorax, abdomen, head, neck. तो फाइनली आप जाना बोन्स वाले पर, एंड जब आप बोन्स वाले को क्लिक करेंगे तो उसे भी थोड़ा नीचे की तरफ स्वाइप डाउन करना, मतलब आपको सबसे लास्ट में बोन्स के भी सबसे लास्ट में मिलेगा कौन, fibula bone का पीडीएफ। ये दोनों चार्ट और मॉडल, I hope आप समझ गए होंगे। एंड देखिए वही हम बॉडी के अंदर humerus, radius, ulna, femur, tibia, fibula, ये सिक्स लॉन्ग बोन्स पढ़ते हैं। एंड मैंने आपको बताया था कि कोई भी लॉन्ग बोन पढ़ लो, हमारे दिमाग के अंदर बस एक ही कॉन्सेप्ट होगा और वो होगा तीन पॉइंट वाला, मतलब एक ही कॉन्सेप्ट होगा। और वो कॉन्सेप्ट क्या होगा कि सबसे पहले हमें पढ़ना है कोई भी बोन का साइड डिटर्मिनेशन, उसके बाद पढ़ना है हमें उसके External Features, उसके बाद हमें पढ़ना है उसके अटैचमेंट। ओके, एंड सबसे पहले हम आते हैं हमारे साइड डिटर्मिनेशन पर। और देखिए कोई भी लॉन्ग बोन ले लो, मैंने बोला humerus, radius, ulna, femur, tibia, fibula, कोई भी लॉन्ग बोन ले लो, मैंने सभी के साइड डिटर्मिनेशन का एक जनरल कॉन्सेप्ट बता रखा है। और वो क्या है कि आप कोई भी लॉन्ग बोन को समझिए, चाहे टीबिया हो चाहे ये हो, फिबुला हो चाहे टीबिया हो, उसे आप समझिए एक बॉक्स, ये कोलगेट का box, this is bone. Okay, and इस बॉक्स के पास क्या है, सिक्स सरफेस हैं। This is anterior, this is posterior, this is lateral, this is medial, this is superior, और नीचे वाली क्या है, इन्फीरियर। ये सिक्स सरफेस हैं। एंड देखिए अगर मैंने एक सरफेस की कोई स्पेशल चीज़ याद कर ली, जस्ट लाइक मैंने देखा कि एंटीरियर सरफेस पे क्या है, यहाँ पे तीस को काट के बीस लिख रखा है, मतलब ट्वेंटी थ्री को काट के ट्वेंटी लिख रखा है, तो ये क्या हो गई एंटीरियर सरफेस पे स्पेशल चीज़। तो ऑफ कोर्स मुझे इस चीज़ के थ्रू तीस तेईस को काट के बीस लिख रखा है, इसके थ्रू मुझे पता लग गया कि ये एंटीरियर सरफेस है, तो इसके अपोजिट वाली क्या होगी, पोस्टीरियर सरफेस होगी। उसी तरह से मैंने लेटरल और मीडियल सरफेस इसको डिसाइड करने के लिए एक चीज़ याद कर ली, कहीं भी, चाहे लेटरल पे याद करो चाहे मीडियल पे याद करो। जस्ट लाइक मैंने इधर याद कर लिया कि यहाँ पे ये चीज़ है, तो ऑफ कोर्स इसके अपोजिट वाली क्या होगी, मीडियल होगी। उसी तरह से मैंने सुपीरियर और इन्फीरियर डिसाइड करने के लिए क्या किया, एक चीज़ याद कर ली कहीं भी कि सुपीरियर पे ये चीज़ है, इन्फीरियर पे ये चीज़ है। मतलब मैंने इन्फीरियर का याद किया कि इन्फीरियर पे ये चीज़ है, तो ऑफ कोर्स इसके अपोजिट वाली क्या होगी, सुपीरियर होगी। ओके, I hope आप समझे नहीं होंगे। तो चलिए इस वाले कॉन्सेप्ट को बोन पे अप्लाई करते हैं। तो ओवरऑल ये बोन है, ओके, तो हमें इसका क्या डिसाइड करना होता है, अपर एंड और लोअर एंड। यार हमें इसका साइड डिटर्मिनेशन करना है तो पहले पता होना चाहिए ना कि इसको हमें ऐसे पकड़ना है कि ऐसे ऐसे पकड़ना है। ओके, तो वही अपर एंड और लोअर एंड डिसाइड करना है, फिर लेटरल मीडियल डिसाइड करना है, फिर एंटीरियर पोस्टीरियर डिसाइड करना है।
मतलब छह चीज़ें हो गया ना, upper end lower end, upper end lower end, lateral medial anterior posterior bone पे। यहाँ पे भी क्या थी, छह सरफेस थी, और वही छह सरफेस में से मैंने तीन सरफेस की तीन स्पेशल चीज़ें डिसाइड की। एंटीरियर पोस्टीरियर मैंने एक ही डिसाइड की, लेटरल मीडियल में मैंने एक ही डिसाइड की, और सुपीरियर इन्फीरियर में मैंने एक ही डिसाइड की। उसी तरह से यहाँ पर है, अगर आपको अपर एंड और लोअर एंड ये कंफर्म करना है कि ये अपर है या लो, ये लोअर है, तो आप दोनों में से जो आपको कंफर्ट लगे उसकी एक चीज़ याद कर लो। तो देखिए मैंने इसके लिए क्या डिसाइड किया, इसके लिए मैंने डिसाइड किया कि जो अपर एंड है उस पर एकदम शार्प एकदम पॉइंटेड सी चीज़ होगी, एंड इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं एपेक्स या बोल दीजिए styloid process of fibula. Okay, देखिए आप अपर एंड और लोअर एंड दोनों को देखिए, आपको ओनली अपर एंड पर ही एकदम पॉइंटेड सी, एकदम तीखी पॉइंटेड सी चीज़ दिखेगी, जबकि आपको लोअर एंड पर ऐसा कोई भी पॉइंटेड चीज़ नहीं दिखेगी। ओके, तो देखिए यहाँ पर मैंने हमारे फिबुला के वन पेज चार्ट के अंदर यहाँ पर इस बॉक्स के अंदर पूरा का पूरा fibula bone का साइड डिटर्मिनेशन लिख रखा है। यहाँ पर देखिए अपर एंड और लोअर एंड ये मैंने कैसे डिसाइड किया, अपर एंड को याद रखें कि अपर एंड पे क्या होगा, एपेक्स या स्टाइलॉइड प्रोसेस होगा जो कि एकदम पॉइंटेड होगा। तो I hope आप समझ गए होंगे कि हमने अपर और लोअर एंड डिसाइड कर लिया। उसके बाद हम आते हैं सेकंड पॉइंट, यानी कि अब हमें डिसाइड करना है मीडियल और लेटरल। तो देखिए मैंने मीडियल और लेटरल डिसाइड करने के लिए क्या ध्यान रखा, लोअर एंड, कि अगर आपको मीडियल और लेटरल साइड डिसाइड करनी है fibula bone की कि ये वाला पार्ट मीडियल होगा कि ये वाला पार्ट मीडियल होगा, तो आप जाइए लोअर एंड पर। तो अपर एंड हो गया पॉइंटेड, तो मैं आया लोअर एंड पर कि ये लोअर एंड हो गया। लोअर एंड के भी जाना है मीडियल सरफेस, हम यहाँ पढ़ेंगे कि लोअर एंड की चार सरफेस होती है, तो उसकी भी गए हम मीडियल सरफेस पे। एंड मीडियल सरफेस पे आपको दो चीज़ें मिलेगी। दो चीज़ें कौन सी, सबसे पहली मिलेगी आपको ट्रायंगुलर आर्टिकुलर सरफेस और दूसरी मिलेगी आपको malleolar fossa. Triangular articular surface ये कहाँ मिलेगा आपको, आगे की साइड, मतलब मीडियल सरफेस में भी आगे की साइड आपको मिलेगा ट्रायंगुलर आर्टिकुलर सरफेस, और पीछे की साइड क्या मिलेगा आपको, मेलियोलर फोसा। देखिए मैं इस साइड डिटर्मिनेशन को और भी ज़्यादा क्लियर करूँगा जब मैं आपको फीमर बोन का लोअर एंड पढ़ाऊँगा, क्योंकि मैं बताऊँ ना, सॉरी fibula bone का लोअर एंड पढ़ाऊँगा, क्योंकि मैं बताऊँ ना, जब भी आपका कोई भी एक्सटर्नल आया और उसने आपको fibula bone पकड़ाई तो वो सुनना चाहता है आपसे लोअर एंड। ओवरऑल न्यू बोल दीजिए कि ये दोनों diagram, these are very very important diagram of fibula bone. ये दोनों डायग्राम तो हर बंदे को आने चाहिए अगर fibula bone को एकदम अच्छे से करना है, या फिर बोल दीजिए इसका साइड डिटर्मिनेशन एकदम अच्छे से करना है, तो इस डायग्राम से और भी अच्छे से क्लियर होगी। ओके, तो आगे की साइड क्या हुआ, ट्रायंगुलर आर्टिकुलर सरफेस, और पीछे की साइड क्या होता है, पीछे की साइड और नीचे की तरफ पोस्टीरियर एंड बिलो साइड क्या होता है, मेल्यूलर फोसा। तो yes this is pointed apex या बोल दीजिए स्टाइलॉइड प्रोसेस, एपेक्स बोल दीजिए स्टाइलॉइड प्रोसेस बोल दीजिए, एक ही बात है। तो ये अपर एंड हो गया। लेटरल मीडियल के लिए मैं आया लोअर एंड पर, लोअर एंड की भी दिस इज मीडियल सरफेस. और यहाँ पर देखिए मुझे एकदम स्मूथ सा ट्रायंगुलर सी चीज़ दिख रही है, आपको भी दिख रही होगी। देखिए यहाँ पे देखिए ट्रायंगल है ये, ये देखिए ट्रायंगल है पूरा, ये ट्रायंगल का एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया। इसे हम क्या बोलते हैं, this is triangular articular surface. और यहाँ पे कौन सी बोन आर्टिकुलेट करती है, हमारी टेलस बोन। आप पढ़ते हो ना एंकल जॉइंट, तो तब आप वहाँ पढ़ोगे। मैंने बोला ना लोअर एंड में मैंने सब लिख रखा है, triangular articular surface for talus. और क्या बनाता है ये, एंकल जॉइंट, या बोल दीजिए टीबियो फीमुलर, टीबियो फिबुलर मोल्टिस। लोअर एंड में हम सारी बात करेंगे। ओके, ये हो गया। तो ये कहाँ पर है, ट्रायंगुलर आर्टिकुलर सरफेस, ये आगे की साइड होती है। पीछे की साइड क्या है, देखिए यहाँ पर गड्ढा सा है, ये गड्ढा है जहाँ पर मैंने अभी अंगूठा रखा है। इसे हम क्या बोलते हैं, मेल्यूलर फोसा। ये कहाँ है, इसके जस्ट पीछे की तरफ और नीचे की तरफ। देखिए इस पेपर में मैंने जो भी लिख रखा है वह सारा बोन को देख के लिख रखा है। मतलब यूँ कि इस पेज की एक एक लाइन को मैं आराम से बोन पे अप्लाई कर सकता हूँ या फिर बोन से समझ सकता हूँ, कुछ भी रटने का नहीं है। जब आप इसे चार पाँच बार, चार पाँच बार रिवीजन करोगे ना, तो जिस तरह मैं बोल रहा हूँ उसी तरह से आप बोल पाओगे। बट यूँ है कि यार थोड़ा रिवीजन करना पड़ेगा, ये वाला चार्ट बनाना पड़ेगा। ओके, ये हो गया। तो हमने लेटरल मीडियल डिसाइड कर लिया, क्योंकि यार मैंने बोला ना यार मीडियल सरफेस पे दो चीज़ें हैं, अगर मीडियल सरफेस पे दो चीज़ें हैं तो इसका अपोजिट वाला क्या होगा, this is lateral surface. Common सी बात है ना भाई, मैंने यही यही तो बोला था भाई कि एंटीरियर पोस्टीरियर डिसाइड करना है तो बस एक चीज़ याद कर लो, चाहे एंटीरियर की याद करो चाहे पोस्टीरियर की याद करो। अगर एंटीरियर की याद कर ली तो उसके अपोजिट वाला क्या होगा, पोस्टीरियर होगा। मैंने मीडियल की याद कर ली कि मीडियल साइड दो चीज़ें होती हैं, ये मीडियल है तो ऑफकोर्स इसका अपोजिट क्या होगा, लेटरल होगा। कॉमन सी बात है। एंड एंटीरियर पोस्टीरियर डिसाइड करना है तो वो भी हमने इसी से कर लिया, मीडियल सरफेस से ही कर लिया, क्योंकि मैंने बोला ना यार कि मीडियल सरफेस पर आगे की साइड क्या है, ट्रायंगुलर आर्टिकुलर सरफेस, तो ये क्या है आगे की साइड, और मेल्यूलर फोसा पीछे की साइड है। ओके, तो यार आगे की साइड ट्रायंगुलर आर्टिकुलर सरफेस है, पीछे की साइड मेल्यूलर फोसा है। तो ओवरऑल मैंने मीडियल और लेटरल के साथ साथ एंटीरियर और पोस्टीरियर भी डिसाइड कर लिया। आई होप आप समझ रहे होंगे। उसी तरह से मैंने, अगर मैं स्टाइलॉइड प्रोसेस को भी याद न रखूं, अगर मुझे मेरे दिमाग में ये तीन चीज़ें ही है, मैं स्टाइलॉइड प्रोसेस भूल गया, चलो मुझे ध्यान नहीं है, अगर मेरे दिमाग में ये आर्टिकुलर ट्रायंगुलर आर्टिकुलर सरफेस और मेल्यूलर फोसा ये दो चीज़ें हैं, तो ओवरऑल ये दो चीज़ें कहाँ पर हैं, लोअर एंड पर हैं। तो ऑफकोर्स यार अगर आपको ये दो चीज़ें जहाँ दिखाई दे रही हैं वो लोअर एंड है, तो इसके अपोजिट क्या होगा, अपर एंड होगा। ओके, आई होप आप समझ गए होंगे। एक बार मैं स्पीडली देखता हूँ। ओके, तो ये हमारी fibula bone है। सबसे पहले मैंने डिसाइड किया upper end lower end. Upper end पे क्या है, पॉइंटेड, एकदम पॉइंटेड चीज़ है जिसे हम बोलते हैं स्टाइलॉइड प्रोसेस। तो इससे मैंने अपर एंड डिसाइड किया, तो ये अपर एंड हो गया, ये लोअर एंड हो गया। एक बात काम हो गया, तीन काम करने हैं, तीन काम करने हैं ना, upper end lower end, medial lateral और एंटीरियर पोस्टीरियर। दूसरा काम क्या है, मीडियल लेटरल का। तो मीडियल लेटरल के लिए मैं आया कहाँ पर, लोअर एंड पर। लोअर एंड पर भी कहाँ पर, मीडियल सरफेस पर। मीडियल सरफेस पर मुझे दो चीज़ें दिखाई दी, ट्रायंगुलर आर्टिकुलर सरफेस और मेलियरल फोसा।
तो ऑफकोर्स यार मीडियल सरफेस पे क्या है, दो चीज़ें हैं। अगर ये दो चीज़ें मीडियल सरफेस पर है तो इसके अपोजिट वाली क्या होगी, this is lateral surface. Okay, ये हो गया। उसी के साथ देखिए जो ट्रायंगुलर आर्टिकुलर सरफेस है ये आगे की साइड होती है, मेलेलर फोसा पीछे की साइड होता है। तो इसी से मैंने एंटीरियर पोस्टीरियर भी डिसाइड कर लिया। I hope आप समझ गए होंगे। तो देखिए जब आप इन तीनों को इस बोन पे अप्लाई करेंगे तो आपको पता लगेगा कि जो मेरे पास ये बोन है this is the right side fibula. Okay, and यार अगर अब भी आपके डाउट है कुछ भी तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं, मतलब साइड डिटर्मिनेशन में डाउट है। ओके, तो this is the right side fibula bone. Okay, तो हमारे तीन पॉइंट, मैंने बोला कि कोई भी लॉन्ग बोन होती है तो उसे तीन पॉइंट के अंदर पढ़ते हैं। तो पहला पॉइंट हमारा फिनिश होता है। अब हम आते हैं हमारे सेकंड पॉइंट यानी कि External Features पर। एंड देखिए वही External Features यानी कि मतलब कि यार जब भी मैंने बोन को हाथ में लिया तो मुझे इसमें क्या-क्या दिखाई दे रहा है बाहर से, कौन-कौन से उभार दिखाई दे रहे हैं, कौन-कौन से बॉर्डर्स दिखाई दे रहे हैं, कौन-कौन सी ट्यूबरोसिटी दिखाई दे रही है, कौन-कौन से प्रोसेस दिखाई दे रहे हैं, कौन-कौन सी सल्कस दिखाई दे रही हैं। मतलब बोन के उभार, गड्ढे वही बोलने होते हैं External Features के अंदर कि क्या-क्या आपको एक्सटर्नली दिखाई दे रहे हैं। तो वही External Features को भी हम तीन पॉइंट के अंदर पढ़ते हैं। सबसे पहले पढ़ेंगे अपर एंड का, फिर शाफ्ट का, फिर लोअर एंड का। तो सबसे पहले आते हैं हम अपर एंड पर। तो देखिए अपर एंड पे आपको बस दो ही चीज़ें पढ़नी होती हैं। सबसे पहले हेड, उसके बाद नेक, नेक, ओके, दो चीज़ें हो गई। शाफ्ट में आप पढ़ेंगे तीन बॉर्डर, तीन सरफेस। तीन बॉर्डर कौन से, एंटीरियर, पोस्टीरियर और मीडियल। यहाँ पर मैंने डायग्राम भी ड्रॉ कर रखा है। तीन सरफेस कौन सी, लेटरल या पेरोनियल सरफेस, पोस्टीरियर या फ्लेक्सर सरफेस, मीडियल या एक्सटेंसर सरफेस। ओके, एंड तीसरा यानी कि लोअर एंड, लोअर एंड बोल दीजिए या बोल दीजिए लेटरल मेलियोलस, इसकी होती है चार सरफेस। एंड चार सरफेस कौन सी, एंटीरियर, लेटरल, मीडियल और पोस्टीरियर। ओके, तो हमें इस तरह से पढ़ने हैं External Features. ओके, तो सबसे पहले आते हैं हम अपर एंड पर। तो देखिए अपर एंड, इसके पास दो चीज़ें होती हैं। सबसे ऊपर होगा हेड, जो भी एकदम ब्रॉड फैला हुआ चौड़ी हुई चीज़ होगी ना, चौड़ी चीज़ होगी, फैली हुई चीज़ होगी, एक्सपेंडेड चीज़, वही होता है हेड। नेक क्या होता है, एकदम कॉन्स्ट्रिक्ट, मतलब जहाँ से हेड छोटा होने लग गया ना नीचे की तरफ, वही क्या है नेक। तो ये क्या है, दिस इज नेक, ऊपर वाला broad part, this is head. Head के लिए बस दो ही पार्ट, दो ही बातें काम की हैं। सबसे पहले क्या है कि इसके पास एक आर्टिकुलर सरफेस होती है, किसके लिए, फोर टीबिया के लेटरल कॉन्डाइल के लिए। और जो आर्टिकुलर सरफेस होती है वह कहाँ प्रेजेंट होती है, सुपीरियर साइड प्रेजेंट होती है। तो देखिए जहाँ पर ये टूटा हुआ पोर्शन है ना, यही क्या है, this is the articular surface for lateral condyle of talus. मतलब कि यार हमारी फिबुला कहाँ होती है, लेटरल साइड। एंड आपको पता होगा कि फिबुला का अपर एंड हमारी टीबिया के लेटरल कॉन्डाइल से, अबे यार टीबिया के लेटरल कॉन्डाइल से तो अटैच होगा, फिबुला लेटरल साइड है तो टीबिया के लेटरल कॉन्डाइल से ही तो हमारा अपर एंड अटैच होगा। तो वही अपर एंड के हेड पर सुपीरियर साइड, हेड पर ऊपर की तरफ यहाँ पर एक आर्टिकुलर सरफेस होती है, किसके लिए? टीबिया के लेटरल कॉन्डाइल के लिए। ओके, इतनी बात खत्म। उसके बाद दूसरा मैंने बता ही दिया यहाँ पर एपेक्स या स्टाइलॉइड प्रोसेस। अरे भाई मैंने upper end lower end decide किया था ना साइड डिटर्मिनेशन में, ओके वही। तो एपेक्स या स्टाइलॉइड प्रोसेस, इसकी क्या डायरेक्शन होती है? तो ये होता है एकदम अपवर्ड, देखिए ऊपर की तरफ है, और कहाँ प्रेजेंट होता है? पोस्टीरियो लेटरल साइड प्रेजेंट। देखिए ये टीबिया बोन किसकी है? ये भी हमारी राइट साइड की टीबिया बोन है, ओके, और ये भी क्या है? राइट साइड की fibula bone है। तो मैंने ऐसे कर दिया, ओके, ये हो गया। उसके बाद देखिए आप खुद देखिए, जब आप इसे देखोगे ना, ये मैं आगे से देख रहा हूँ, ओके, ये हो गया लेटरल व्यू। तो देखिए स्टाइलॉइड प्रोसेस कहाँ पर है? पीछे की तरफ, हल्का सा पीछे की तरफ है और लेटरली प्रेजेंट होता है। देखिए थोड़ा ये लेटरली यूँ जा रहा है, ओके। मैं क्या बोला कि इस, इस पेज में जितनी भी लाइन लिख रखी है वो सारी मैंने बोन को देख के लिख रखी है, कोई भी रटने की नहीं है। तो स्टाइलॉइड प्रोसेस या एपेक्स ये ऊपर की तरफ होता है, अपवर्ड होता है, पोस्टीरियो लेटरल साइड प्रेजेंट होता है। एंड जो हमारा स्टाइलॉइड प्रोसेस होता है इसके एंटीरो लेटरल, देखिए ये टिबियल ट्यूब्रोसिटी है, अब यार ये टिबियल ट्यूब्रोसिटी है तो ये क्या है? हमारा एंटीरियर व्यू है। तो जो स्टाइलॉइड प्रोसेस है उसका जो एंटीरो लेटरल स्लोप है इस पर कौन सी मसल अटैच होती है? बाइसेप्स फिमोरिस। देखिए एक होती है बाइसेप्स ब्रेकाई मसल, तो वो तो हाथ में होती है ना, यहाँ पे क्या है? B F, biceps femoris muscle. और जो बाइसेप्स फिमोरिस मसल है इसका अटैचमेंट एक स्पेशल डिजाइन का होता है जिसे हम बोलते हैं सी शेप अटैचमेंट। देखिए मैंने यहाँ पर ब्लू कलर के पेन से ऐसे सी कर रखा है, तो सी शेप में जो anterolateral slope of styloid process होता है वहाँ पर अटैच होता है कौन? हमारा बाइसेप्स फिमोरिस मसल। और देखिए अगर मैंने ऐसे सी, सी शेप में कोई भी मसल अटैच कराई, जैसे सी शेप में अटैच करवाई, यहाँ पर देखिए सी शेप में कोई मसल अटैच कराई तो उसके बीच में गैप होगा, तो वहाँ पर जो सी शेप का जो अटैचमेंट है बाइसेप्स फिमोरिस का, उसके सेंटर में देखिए यहाँ लिख रखा है सेंटर में हमारा फिबुलर कोलेटरल लिगामेंट अटैच होता है। अरे यार फिबुला पढ़ रहे हैं तो फिबुलर कोलेटरल लिगामेंट की बात करनी पड़ेगी, ओके। तो I hope आप समझ गए होंगे। हेड पर दो चीज़ें अटैच होती हैं। देखिए जितना भी लाल लाल से लिख रखा है ना, ये लाल लाल सब लाल लाल, या तो ये क्लिनिकल हो सकते हैं या ये कोई मसल हो सकती है या फिर ये कोई लिगामेंट हो सकता है। ओवरऑल यूँ है कि लाल से मैंने सारे के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख रखे हैं पूरे पेज के अंदर, तो आपको भी ऐसे ही करना है। जो भी लाल लाल है उसे लाल ही रखना, और लाल का मतलब तीन चीज़ें, क्लिनिकल, लिगामेंट या कोई मसल या फिर कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट है लाल वाला, ओके, ये हो गया। तो हेड पर दो चीज़ें अटैच होती हैं। उसके बाद आते हैं नेक पर। देखिए neck, neck this is related to anterior tibial nerve and C P N, C P N यानी कि कॉमन पेरोनियल नर्व, ओके। देखते हैं ये हेड हो गया, ये नेक हो गया। एंड आपको पता होगा कि इन दोनों के बीच क्या होती है हमारी इंटरोसियस मेम्ब्रेन। ओके, तो वही जो नेक है, नेक का जो मीडियल वाला पार्ट है, ऑफ कोर्स यार ये लेटरल होगा। अबे यार हमारी फिबुला लेटरल साइड होती है तो ये लेटरल पार्ट होगा ना, ये मीडियल होगा, टीबिया मीडियल साइड मीडियल होगा। तो फिबुला के मीडियल साइड नेक के, फिबुला की नेक के मीडियल साइड कौन प्रेजेंट होती है, हमारी एंटीरियर टिबियल आर्टरी प्रेजेंट होती है। और फिबुला के पीछे की तरफ और लेटरल साइड, फिबुला की नेक के पीछे की तरफ और लेटरल साइड यहाँ पर कौन सी नर्व होती है, कॉमन पेरोनियल नर्व प्रेजेंट होती है। तो common peroneal nerve CPN posterolateral side present होती है। एंड आपको पता होगा कि common peroneal nerve this is the branch of sciatic nerve. आपको पता होगा ना यार कि शियाटिक नर्व नीचे की तरफ आती है और दो ब्रांच में डिवाइड होती है। दो ब्रांच कौन सी, सबसे पहली होगी हमारी टीबियल नर्व और दूसरी कौन सी होगी कॉमन पेरोनियल नर्व। एंड आपको पता होगा कि शियाटिक नर्व ऑफकोर्स पीछे की साइड प्रेजेंट होती है, तभी तो मैंने लिखा है यहाँ पोस्टीरो, मैंने पोस्टीरो के नीचे अंडरलाइन करके शियाटिक नर्व की ब्रांच ऐसे लिख रखा है। तो ऑफकोर्स पोस्टीरियर साइड ही हमारी शियाटिक नर्व होती है। And common peroneal nerve this is the branch of sciatic nerve. तो ऑफकोर्स कॉमन पेरोनियल नर्व हमारे नेक के किस रिलेशन में होगी, पोस्टीरोलेटरल साइड प्रेजेंट होगी। ओके ओके ये हो गया। उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पर नेक का एक क्लिनिकल लिख रखा है कि नेक, नेक के बाद मैंने लिख रखा है यहाँ पर हैशटैग, हैशटैग यानी कि फ्रैक्चर, मतलब कि ड्यू टू सम रीजंस अगर फिबुला के नेक का फ्रैक्चर हो जाता है तो ऑफकोर्स हमारी फिबुला के नेक के रिलेशन में क्या है, कॉमन पेरोनियल नर्व है। तो ऑफकोर्स नेक के फ्रैक्चर में common peroneal nerve CPN damage होगी। अगर सीपीएन डैमेज होगी तो उस, उस क्लिनिकल को क्या बोलेंगे, Foot Drop, हमारा फुट गिर जाएगा। देखिए दो क्लिनिकल होते हैं, एक होता है Foot Drop, एक होता है रिस्ट ड्रॉप। दोनों के वीडियो हमने अपलोड कर दी हैं, आप डायरेक्ट यूट्यूब पे सर्च करना Foot Drop, बाद में लिख देना tcml। अगर रिस्ट ड्रॉप देखना है तो लिख देना बाद में tcml, मतलब रिस्ट ड्रॉप फिर बाद में लिख देना tcml, आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिल जाएगी। और देखिए मैंने दोनों का कंपेरेटिव वीडियो बना रखा है, क्योंकि foot drop wrist drop similar नाम लग रहे हैं ना आपको, तो वही रिस्ट ड्रॉप में क्या होता है, रेडियल नर्व की पेल्सी होती है। Foot Drop में क्या होता है, कॉमन पेरोनियल नर्व की पेल्सी होती है। एंड Foot Drop होने के बाद आप दो काम नहीं कर पाएंगे, आगे लिख रखा है मैंने, मतलब जब आप डिटेल वीडियो देखेंगे जब आपको समझ में आएगा। ओके, तो दो काम कौन से नहीं कर पाएंगे, आप डोर्सी फ्लेक्शन नहीं कर पाएंगे, आप इवर्जन ऑफ फुट नहीं कर पाएंगे, मतलब फुट का डोर्सी फ्लेक्शन और ईवर्जन, इन्वर्जन मत बोलना। ओके, तो ये दोनों काम नहीं कर पाएंगे। अब आप बोलेंगे सर क्यों नहीं कर पाएंगे, तो यार देखिए इसके लिए आपको हमारी सेपरेट वीडियो देखनी पड़ेगी, वहाँ पर आपको सीपीएन की ब्रांचेस देखनी पड़ेगी कि ये कौन-कौन सी मसल को सप्लाई करती है कॉमन पेरोनियल नर्व। उस बेस पे फिर हम ये दोनों डिसाइड करते हैं कि ये दो मोमेंट हमारे Foot Drop में नहीं हो पाते हैं। ओके, तो ये हो गया। एंड फाइनली देखिए हमने पूरी की पूरी अपर एंड की बात कर ली है। अब आते हैं हम हमारे शाफ्ट पर, देन हम बात करेंगे लोअर एंड पर।